छटका लगा है, रोनाल्डो को स्पेन के टेक्स चोरी मामले में दो साल की सजा सुनाई गई है इसके साथ ही रोनाल्डो को कर्चोरी मामले में जुर्मानी के रूप में 18.8 मिलियन यूरो यानि लगबग 150 करोड रुपे भी चुकाने का आदेश दिया गया है रियल मैटरिट के स्ट्राइकर ने सजा स्वीकार कर ली है, वैसे रोनाल्डो के फैंस को इस खबर से रहत भी मिल सकती है कि वे शायद ही जेल की सजा काटेंगे ऐसा इसलिए क्योंकि स्पेन की टैक्स प्रशासन और देश के नियमों के मताविक पहले जुर्म के लिए अगर दो साल या इससे कम की सजा सुनाई जाएगी तो उससे प्रोबेशन तक ही सिमित कर दिया जाता है